Hlo Dosto, welcome to daily one question practice series for CSIR NET LIFESCIENCE 2023। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज के इस वीडियो में हम कौन से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हम प्रैक्टिस करने वाले हैं वो आया है, टॉपिक है हमारा फेरिटिन, यानी कि जो आयरन का स्टोरेज होता है, मेटाबॉलिज्म होता है हमारी बॉडी के अंदर, वहां से क्वेश्चन आया हुआ है। कॉलम एक्स दिया हुआ है आपको और कॉलम वाई दिया हुआ है। कॉलम एक्स में कुछ प्रोटीन दिए हैं और यहाँ पर कॉलम वाई में उनका फंक्शन बताया है। आपको सही मैच करके बताना है कि कौन सा सही आंसर है, ठीक है। तो यहाँ चार प्रोटीन के बारे में बात की है, that is ferritin, फेरोपोर्टिन और ट्रांसफेरिन और हेप्सिडिन। चार प्रोटीन दिए हैं, आपको उनका फंक्शन बताना है, ठीक है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं फेरिटिन की और ट्रांसफेरिन की। इन दोनों की बात क्यों करनी है? क्योंकि ये दोनों ही ऐसे प्रोटीन हैं जो आयरन से बाइंड करते हैं। जैसे हमारी बॉडी के अंदर आयरन आता है तो उससे कौन बाइंड करता है? या तो फेरिटिन या तो ट्रांसफेरिन। दोनों ही क्या है? आयरन बाइंडिंग प्रोटीन है। लेकिन दोनों में मेन डिफरेंस क्या है, चलिए मैं आपको बता देती हूँ। The main difference between ferritin and transferrin is that the ferritin is the protein that store iron in the cell, whereas the transferrin is a plasma protein that transported of iron in the blood and other fluid. बात समझ आई? दोनों ही आयरन से बाइंड करते हैं, बट फेरिटिन क्या है? एक ऐसा प्रोटीन है जो सेल के अंदर आयरन को स्टोर करता है, और जबकि ट्रांसफेरिन क्या है? ऐसा प्रोटीन है जो कि ब्लड के अंदर प्रेजेंट होता है, जो कि प्लाज्मा प्रोटीन है, और वो क्या करता है? ट्रांसपोर्ट करता है आयरन को ब्लड के अंदर, यानी एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ले जाने का काम कौन करता है? ट्रांसफेरिन करता है, ठीक है। तो चलिए एक बार देख लेते हैं। फेरिटिन क्या है? आयरन बाइंडिंग प्रोटीन है जो कि कहाँ होता है? सेल के अंदर होता है, यानी ए का क्या हो जाएगा? थर्ड हो जाएगा। देखो क्या लिखा है, intramucosal cell iron binding protein, यानी सेल के अंदर, इंट्रा का मतलब होता है अंदर, सेल के अंदर आयरन से कौन बाइंड करता है? फेरिटिन। तो ए का हो जाएगा थर्ड। ट्रांसफेरिन क्या है? प्लाज्मा आयरन बाइंडिंग प्रोटीन है जो कि ब्लड में प्रेजेंट होता है और आयरन से बाइंड करता है, तो सी का हो जाएगा सेकंड। तो ए का है थर्ड, ए का थर्ड केवल एक में ही दिया हुआ है सेकंड ऑप्शन में, तो ए ये भी कट गया, ये भी कट गया, ये भी कट गया, हमारा सही आंसर आया है सेकंड। तो ए का क्या है? ए का है थर्ड और सी का है सेकंड, सी का है सेकंड, ठीक है। बात करते हैं what is फेरोपोर्टिन और what is हेप्सिडिन। देखो सबसे बात करते हैं फेरोपोर्टिन क्या होता है। देखो ferroportin is a transmembrane protein that transport iron from the inside of a cell to the outside of the cell. यानी ये जो फेरोपोर्टिन होता है ये एक ट्रांस मेम्ब्रेन प्रोटीन है जो कि मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है और आयरन को अंदर बाहर करने में हेल्प करता है। चलिए डायग्राम की हेल्प से देख लेते हैं। देखो ये एक डायग्राम है, ये है एंटेरोसाइट यानी कि जिसमें आयरन होता है। अब यहाँ आयरन आया है, अब ये आयरन इस फेरोप्रोटीन की हेल्प से यहाँ जाता है, कहाँ? ब्लड के अंदर गया है, ठीक है।
तो फेरोपोर्टिन की हेल्प से क्या होता है, ये जो आयरन है वो यहाँ जाता है, ये होता है Fe2 positive की फॉर्म में, इसको कन्वर्ट किया जाता है Fe3 positive में। क्यों? क्योंकि ये जो फेरिटिन है, ये जो ट्रांसफेरिन है जो इसको ट्रांसपोर्ट करेगा, ये आयरन से बाइंड करता है जब आयरन अपनी थ्री पॉजिटिव की फॉर्म में होते हैं। तो ये दोनों क्या है, कॉपर बाइंडिंग प्रोटीन है जो Fe2 two positive को कन्वर्ट कर देते हैं Fe3 positive में। जैसे ये कन्वर्ट होता है तो ट्रांसफेरिन से बाइंड कर लेता है। अब ट्रांसफेरिन क्या करेगा, ट्रांसपोर्ट करेगा। हमने पहले ही बात की है कि ट्रांसफेरिन क्या है, एक प्लाज्मा प्रोटीन है जो कि आयरन से बाइंड करता है और ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। तो जब यहाँ आ गया है आयरन तो ये अपने रिसेप्टर के पास जाएगा। किसी भी सेल में इसका रिसेप्टर होता है जिसको कहा है ट्रांसफेरिन रिसेप्टर यानी टी आर, इससे बाइंड होता है, फिर ये अंदर आएगा। अंदर आने के बाद ये क्या करता है, ये जो आयरन है या तो सेल उसको डायरेक्टली यूज कर लेगा, अगर उसे यूज नहीं करना है तो वो उसको स्टोर करेगा। और हमें पता है कि सेल के अंदर प्रोटीन को कौन, सेल के अंदर आयरन को कौन सा प्रोटीन स्टोर करता है, that is ferritin. अभी हम पढ़ के आए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर यूज करना है डायरेक्टली यूज हो जाएगा, अगर यूज नहीं करना है तो वो फेरिटिन की फॉर्म में यहाँ पर स्टोर हो जाता है। यानी फेरिटिन क्या करता है, उस आयरन को स्टोर कर देता है। साथ साथ अगर वहां ज्यादा कंसंट्रेशन हो जाती है तो ये जो एक प्रोटीन है that is haemosiderin, ये भी हेल्प करता है उसको स्टोर कराने में, ठीक है। तो ये है ऐसा प्रोसेस जो हमने पढ़ लिया है। हमने देख लिया कि फेरोपोर्टिन क्या करता है, मतलब कि यहाँ से इस प्रोटीन से जो आयरन होता है वो लीव कर जाता है, निकल जाता है यहाँ से, ठीक है। तो फेरोपोर्टिन क्या है, फेरोपोर्टिन एक ऐसा प्रोटीन है जहां से आयरन लीव करता है, निकल जाता है थ्रो it, ठीक है। तो फेरोपोर्टिन का आंसर हो जाएगा fourth. Ferroportin is the iron, मतलब ऐसा प्रोटीन है जहां से आयरन लीव कर जाता है म्यूकोसल सेल थ्रो it, ठीक है। तो बी का हो जाएगा फोर्थ, बी का फोर्थ यहां पर भी दिया हुआ है। अब बात करते हैं what is hepcidin, चलिए देखते हैं। यस, तो इस डायग्राम में देखिए आप, ये है लीवर। लीवर के अंदर एक आयरन का सेंसर होता है जो कि एक्टिव करता है हेप्सिडिन को। अब ये जो हेप्सिडिन है ये क्या करेगा, फेरोप्रोटीन को ब्रेक कर देता है। अब देखो हेप्सिडिन ने क्या किया है, फेरोप्रोटीन को ब्रेक किया है। अब अगर फेरोप्रोटीन ब्रेक हुआ है तो मतलब सेल के अंदर आयरन नहीं जाएगा, क्योंकि आयरन को वहां तक पहुंचाने का काम कौन करता है, मतलब रोल किसका है, फेरोप्रोटीन का है। तो ये काम होता है हेप्सिडिन का। क्या काम है, इसका काम होता है फेरोप्रोटीन को ब्रेक करना। अगर सेल के अंदर आयरन की रिक्वायरमेंट नहीं है तो वहां पर हेप्सिडिन रिलीज होता है और फिर वो उसको ब्रेक कर देता है ताकि आयरन की मूवमेंट ही ना हो, वो कहीं जा ही ना पाए, ठीक है। अब जो हमारा क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट दिया हुआ है कि अगर हाइपोक्सिया हो जाए, यानी सेल बॉडी के अंदर या फिर बॉडी के अंदर जो सेल है उनमें अगर ऑक्सीजन की कमी हो जाए तो इसका इस पर क्या इफेक्ट पड़ता है। अब सबसे पहले इसको समझते हैं। देखो अगर हाइपोक्सिया हुआ है मतलब सेल के अंदर ऑक्सीजन की कमी हुई है, हमें पता है ऑक्सीजन को कौन ट्रांसपोर्ट करता है, आरबीसी।
आरबीसी के पास क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है जो आयरन से बाइंड करता है और फिर आयरन को ट्रांसपोर्ट किया जाता है। अब अगर सेल के अंदर ऑक्सीजन की कमी हो रही है तो इसका मतलब है हमें ज़्यादा आरबीसी की रिक्वायरमेंट है, ताकि अगर थोड़ा बहुत भी ऑक्सीजन है तो उसको भी ट्रांसपोर्ट किया जा सके। तो जैसे ही हाइपोक्सिया कंडीशन होती है तो बॉडी के अंदर आरबीसी की फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाती है, जिसको कहा जाता है एरिथ्रोपोएसिस। ठीक है, अब जैसे ही आरबीसी बनता है ऑब्वियसली बात है कि हमें रिक्वायरमेंट होगी आयरन की। क्यों? क्योंकि आरबीसी के अंदर होता है हीमोग्लोबिन और हीमोग्लोबिन की फॉर्मेशन के लिए हमें रिक्वायरमेंट होती है आयरन की। तो अगर आरबीसी की फॉर्मेशन करनी है तो हमें आयरन की रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, तो आयरन का डिमांड बढ़ेगा बोन मैरो के अंदर, क्योंकि बोन मैरो में ही फॉर्म होता है आरबीसी। तो जो बोन मैरो है उसके अंदर आयरन का डिमांड जो है वो इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, अब अगर आयरन का डिमांड इंक्रीज हुआ है तो ऑब्वियसली हमें फेरोप्रोटीन की रिक्वायरमेंट होगी, क्योंकि फेरोप्रोटीन ही क्या करता है, आयरन को अंदर बाहर जाने में हेल्प करता है। तो हमें किसका रिक्वायरमेंट होगा? फेरोप्रोटीन का। अब अगर हमें फेरोप्रोटीन का रिक्वायरमेंट है तो हमें इसका रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि अगर ये होगा तो इसको ब्रेक कर देगा, लेकिन हमें अगर इसकी रिक्वायरमेंट है तो इसकी नहीं है। ठीक है, तो ये जो हेप्सिडिन है ये रिड्यूस हो जाता है, मतलब हाइपोक्सिया कंडीशन में ये जो हेप्सिडिन है उसका कंसंट्रेशन कम हो जाता है। ठीक है, तो हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन दिया हुआ है कि जो हेप्सिडिन होता है हाइपोक्सिया में इसकी जो सिंथेसिस है वो कम हो जाती है, रिड्यूस हो जाती है। तो डी का हो जाएगा फर्स्ट, डी का है फर्स्ट, तो सही आंसर हो जाएगा सेकंड। ओके, चलिए, तो अगर आपके लिए इंफॉर्मेशन नहीं है तो उसको नोट डाउन कर सकते हैं आप। हमने क्वेश्चन अपना सॉल्व कर लिया है, अगर अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.